हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। और आप जानते हैं दोस्तों, हम अपने चैनल के माध्यम से RO ARO की तैयारी करा रहे हैं। हमारा उद्देश्य है आपको कम समय में बेहतर कंटेंट उपलब्ध कराना। और इसी कड़ी में आगे जुड़ते हुए आज का जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा वो हो जाएगा उत्तर प्रदेश की जनजातियों से संबंधित। और उत्तर प्रदेश की जनजातियों से जितने क्वेश्चन बनते हैं वो सब आपको इसी वीडियो में मिल जाएंगे। और अगर आपने इससे पहले वीडियो आपने हमारे नहीं देखे हैं तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप जो है वहाँ से देख सकते हैं। चैनल पर आपको प्रैक्टिस सेट भी मिल जाएंगे और टॉपिक वाइज वीडियो भी मिल जाएंगे, तो आप चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाएंगे वो कौन सा हो जाएगा। तो हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो कुछ इस तरह से है और ये देख लेते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। और हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है? आपको बताना है उत्तराखंड से और उत्तर प्रदेश से कौन सी जनजाति संबंधित है। और ये क्वेश्चन आपसे 2015 की परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। कौन सी हो जाएगी? इतनार हो जाएगी, थारू हो जाएगी, भील हो जाएगी या फिर आपकी मुंडा जनजाति हो जाएगी। तो आपको बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। और अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में आंसर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो ये हो जाएगी आपकी थारू जनजाति, जो आपकी उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड से संबंधित है। ये आपकी थारू जनजाति हो जाएगी। और थारू जनजाति कहाँ कहाँ पाई जाती है? ये आपकी उत्तराखंड के नैनीताल से, उत्तराखंड के नैनीताल ज़िले में पाई जाती है और उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। ठीक है, इतनी बात आपको थारू जनजाति से याद रखनी है। ये कुछ पॉइंट हैं जो जनजातियों से संबंधित हैं, ये हमें देख लेने हैं और इनसे जो है क्वेश्चन बनते हैं। हर परीक्षा में जो है इनसे क्वेश्चन बनता है और ये जो है इम्पोर्टेंट फैक्ट आपके लिए हो जाएंगे। देख लेते हैं, 2023 में यूपी की जनसंख्या बढ़कर 25 करोड़ से अधिक हो गई है। ये बात आपको याद रखनी चाहिए। और संविधान के अनुच्छेद 342 में जनजातियों का उल्लेख है। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है कि जनजातियों का जो उल्लेख है वो संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है। ये आता है आपका अनुच्छेद 342 के अंतर्गत। एक क्वेश्चन जो एक पॉइंट है वो आपसे ये बनता है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है वो किसकी है? तो ये हो जाएगी आपकी थारू जनजाति की। ये उत्तर प्रदेश की बात कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो जनजाति है वो थारू जनजाति है। इसके बाद देख लेते हैं उत्तर प्रदेश में कुल जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है वो आपकी केवल जो मुख्य रूप से हैं वो केवल आपकी 12 जनजातियाँ हैं। और इसके अलावा तो काफ़ी सारी जनजातियाँ हैं, लेकिन मुख्य रूप से अगर बात करते हैं तो 12 ही जनजातियाँ जो है रजिस्टर्ड हैं।
और सबसे पुरानी जनजाति की बात करते हैं तो सबसे पुरानी जनजाति जो है ये थारू और बुक्सा है, ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। और सबसे ज़्यादा जनजाति जो है ये सोनभद्र में पाई जाती है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपसे पूछा जाएगा आपकी परीक्षा में कि सबसे ज़्यादा जो जनजाति है वो किस ज़िले में पाई जाती है, ठीक है। सबसे कम जनजाति किस ज़िले में पाई जाती है और सबसे ज़्यादा जनजाति किस ज़िले में पाई जाती है। तो ये जो आपसे क्वेश्चन है ये आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। तो सबसे ज़्यादा जनजाति की बात करेंगे, ये हो जाएगा आपका सोनभद्र जिला। जो आपका बागपत है, बागपत में सबसे कम जनजाति पाई जाती है। चलिए देख लेते हैं अगला पॉइंट क्या हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की पांच प्रमुख जनजातियां कौन कौन सी है? ये हो जाएंगे आपकी थारू सबसे नंबर वन पे हो जाएगी, और उसके बाद भोटिया, जौनसारी, राजी और बक्सा हो जाएगी। ये हो जाएंगी उत्तर प्रदेश की जो प्रमुख पांच जनजातियां हैं। तो चलिए देख लेते हैं और पॉइंट क्या बन सकते हैं। तो राष्ट्रपति के संविधान जो आपकी अनुसूचित जनजातियों से संबंधित है उसका जो आदेश आया था वो उन्नीस सौ सड़सठ के तहत उत्तर प्रदेश में उस समय जो है उत्तराखंड सहित पांच जनजातियां थी। इन जनजातियों को जो है अनुसूचित जनजाति का दर्जा प्राप्त था। और उत्तराखंड के अलग होने के बाद दो हज़ार तीन में ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया क्वेश्चन है, ठीक है, और ये भी आगे दिखाऊंगे किस तरह के क्वेश्चन जो है आपसे पूछा गया है। तो ये दो हज़ार तीन में केंद्र सरकार ने प्रदेश की दस जनजातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिया था। ये आपसे पूछा जाएगा कि उत्तर प्रदेश सरकार ने, जो आपकी प्रदेश की सरकार, उसने दस जनजातियों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा कब दिया था? ये दिया था आपका दो हज़ार तीन में। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट है और इनसे ही जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए देख लेते हैं और क्या पॉइंट बन जाते हैं। और दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जनजातियों की जो कुल संख्या है वो कितनी है? तो ये हो जाएगी आपकी ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर और जो है ये आपकी उत्तर प्रदेश की जनजाति का जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट है। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में जो है अनुसूचित जनजातियों की संख्या सबसे अधिक और बागपत में सबसे कम है, ये हमने पहले ही समझ लिया है। और उत्तर प्रदेश के जालौन और अयोध्या जिले में एक भी अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है। ये आपके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट हो जाएगा कि उत्तर प्रदेश के, अगर आपसे पूछा जाता है कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में जो है अनुसूचित जनजाति नहीं पाई जाती है, तो वो हो जाएगा आपका जालौन और अयोध्या, ठीक है। आपसे कुछ भी पूछा जा सकता है, तो आपको सभी जो फैक्ट हैं उनको आपको एक बार पढ़ के जाना है। ये आपकी लिस्ट हो जाएगी और ये लिस्ट जो है आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगी, studywithalishalex पर। और इसमें आपका जो है इधर जनजाति दी हुई है, ये जनजाति हो जाएंगी। इधर आपके मूल क्षेत्र जिनसे क्वेश्चन बनते हैं, इस मूल क्षेत्र से जो है काफ़ी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और मैच करने को दे दिए जाते हैं कि थारू जनजाति किस क्षेत्र से संबंधित है, भोटिया किस क्षेत्र से है, जौनसारी किस क्षेत्र है। इस तरह से जो है मैचिंग के क्वेश्चन भी आपसे जनजाति के पूछे जाते हैं। इनकी बोली से जो है क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, लेकिन फिर भी आपको एक बार देख लेनी है। और ये जो पूरी लिस्ट है ये आपको हमारे Telegram पर भी मिल जाएगी। और समझ लेते हैं थोड़ा सा।
देखने की कोशिश करते हैं। जो आपकी थारू जनजाति है, जो आपकी उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, ये आपकी तराई क्षेत्र में पाई जाती है, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में। भोटिया ये उत्तराखंड और यूपी में पाई जाती है। जौनसारी ये आपकी जौनसार क्षेत्र में पाई जाती है। राजी की बात करते हैं तो ये आपकी सोनभद्र में पाई जाती है। और हमने देखा है ऊपर जो जनजाति की सबसे ज़्यादा जनसंख्या है वो आपकी सोनभद्र में पाई जाती है। बुक्सा जनजाति की बात करेंगे ये आपकी तराई क्षेत्र में पाई जाएगी। खोंड की बात करेंगे ये आपकी सोनभद्र में पाई जाती है। इसी तरह से कुछ और की जो बात कर लेते हैं। अगरिया की बात करेंगे ये आपकी सोनभद्र क्षेत्र में हो जाएगी। कोरवा ये आपकी मिर्जापुर में हो जाएगी। और बैगा की बात करते हैं तो ये आपकी चित्रकूट में हो जाएगी। गोंड ये आपकी सोनभद्र क्षेत्र में हो जाएगी। कोल आपकी चित्रकूट से संबंधित हो जाएगी। खरवार सोनभद्र में हो जाएगी। और ये आपका उराव कुरुख ये आपकी सोनभद्र में हो जाएगी। और केवल इम्पोर्टेंट हैं और बाकी हमने नहीं ली हैं। संथाल आपसे पूछी जाती है, ये आपकी संत कबीर नगर में हो जाएगी। ठाकुर और राजभर ये आपकी सोनभद्र में हो जाएगी। वन गुज्जर ये आपकी उत्तराखंड और यूपी में हो जाएगी। पासी पूरे यूपी में क्षेत्र में फैली हुई है। सहरिया सोनभद्र में हो जाएगी। बेदिया ये मिर्जापुर में हो जाएगी। और नेट जो है ये भी पूरे यूपी में हो जाएगी। और इसके बाद जो है ये दो बस्ती हैं आपकी, कोरी ये आपकी पूरे यूपी में फैली हुई है और, और वाल्मीकि की बात करते हैं ये भी आपकी पूरी यूपी में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों इसी तरह से हमारा जो है दूसरा क्वेश्चन क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा दूसरा क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति उत्तर प्रदेश के वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती है? आपसे पूछा गया है कौन सी जनजाति वाराणसी जिले में नहीं पाई जाती है। चेरो, गोंड, खरवार और या फिर सहरिया। और ये क्वेश्चन जो है आपकी RO ARO की परीक्षा में हाल फिलहाल में 2021 में पूछा गया क्वेश्चन है। और 2021 में ये सेम क्वेश्चन जो है यूपीपीएससी ने जीआईसी लेक्चर में भी पूछा है। तो क्वेश्चन को जो है रिपीट करने का जो सिलसिला सबसे ज़्यादा यूपीपीएससी में होता है और क्वेश्चन को जो है एज इट इज़ उठा के अगली परीक्षा में रख दिया जाता है। तो आपको समझ लेना है इस तरह के क्वेश्चन जो है आपकी परीक्षा में पूछे जाते रहे हैं और आने वाले समय में भी पूछे जाते रहेंगे। तो देख लेते हैं हमारा इसका जो क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा। तो दूसरे का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी, जो आपकी सहरिया जनजाति है ये उत्तर प्रदेश के वाराणसी ज़िले में नहीं पाई जाती है। सहरिया जनजाति जो है ये आपकी पाई जाती है ललितपुर ज़िले में, ये आपके ललितपुर ज़िले में पाई जाती है सहरिया जनजाति। और बाकी जो जनजाति हैं ये आपकी जो है वाराणसी ज़िले में आपको देखने को मिल सकती हैं। चेरों की बात कर लेते हैं। चेरों को उत्तर प्रदेश के अधिकांश हिस्सों में एक अनुसूचित जाति के रूप में वर्गीकृत किया गया है, लेकिन ये सोनभद्र और वाराणसी जिलों में एक अनुसूचित जनजाति है। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। चेरो आपसे पूछी गई है। गोंड ये आपकी पूरे भारत में पाई जाती है। खरवार जो है ये भी आपकी जो है उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। और इस तरह से जो है क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी। सहरिया की बात करते हैं, सहरिया आपकी वाराणसी में नहीं पाई गई है, सहरिया आपकी ललितपुर से संबंधित हो जाएगी। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा तीन हो जाएगा। और तीन क्वेश्चन नंबर हमारा क्या कहता है, अगरिया, बैगा और भुइया अनुसूचित जनजातियां उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में किसमें जो है मुख्यतः निवास करती हैं? अंबेडकर नगर में, जालौन में, सोनभद्र में या फिर आपका ललितपुर में। आपको बताना है तीन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सोनभद्र में। अगरिया, बैगा और भुइया अनुसूचित जो जनजातियां हैं ये आपके उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में निवास करती हैं। और ये क्वेश्चन भी जो है आपसे 2019 में भी पूछा गया है और 2017 में भी सेम क्वेश्चन पूछा गया है। तो तीन का जो करेक्ट आंसर है ये हमारा सोनभद्र हो गया है। और सोनभद्र जो है, जो आपकी अगरिया है, बैगा है और भुइया है, ये आपकी जो जनजाति सोनभद्र में पाई जाती है। तो चलिए देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा हो जाएगा फोर। ये हमारा क्या कहता है, तो ये हो जाएगा आपका उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड राज्यों के निम्नलिखित जनजातियों में से किसमें युवा गृह प्रथा प्रचलित है? युवा गृह प्रथा किसमें प्रचलित है? सोका जनजाति में, राजी में, थारू में या फिर आपका भोटिया में। और ये क्वेश्चन भी जो है आपसे 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा ये हम देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका भूटिया जनजाति। आपसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड जो राज्य हैं निम्नलिखित जनजातियों में किसमें युवा गृह प्रथा प्रचलित है? तो युवा गृह प्रथा जो है ये आपकी भोटिया जनजाति में प्रचलित है। तो चलिए इससे थोड़े से कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके फैक्ट हैं वो भी समझ लेते हैं जिनसे क्वेश्चन जो है बनते हैं। थारू जनजाति की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है और थारू जनजाति के लोग उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के तराई क्षेत्र में जो है निवास करते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। थारू जनजाति आपसे पूछी गई है, थारू जनजाति के जो लोग हैं वो कहाँ निवास करते हैं? ये करते हैं गोरखपुर के तराई क्षेत्र में। थारू जनजाति के लोग किरात वंश से संबंधित है। यहाँ से क्वेश्चन एक बार पूछा गया है कि किरात वंश से जो है कौन सी जनजाति संबंधित है, ये हो जाएगी आपकी थारू जनजाति। थारू द्वारा बजहर नामक त्यौहार मनाया जाता है। ये कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ये मनाया जाता है बजहर त्यौहार। बजहर त्यौहार से भी जो है एक बार क्वेश्चन पूछा गया है। और ये जो सारे फैक्ट हैं इनसे जो है एक एक बार क्वेश्चन पूछा गया है और परीक्षाओं में जो है देखने को मिला है। एक आपसे पूछा गया है दीपावली को शोक के रूप में कौन आ, कौन सी जनजाति मनाती है? तो ये मनाती है आपकी थारू जनजाति। शोक पर्व के रूप में मनाने वाली जनजाति थारू जनजाति हो जाएगी। और होली के मौके पर खिचड़ी नृत्य किया जाता है थारू जनजाति में। थारू जनजाति से और क्या जो है इम्पोर्टेंट हो जाएगा वो भी देख लेते हैं। थारू जनजाति के लोगों में बदला विवाह प्रथा प्रचलित है, बदला विवाह प्रथा प्रचलित है और तीन टिटकी जो विवाह है ये भी आपका प्रचलित है। बदला विवाह क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका जब लड़की जो है अपने ससुराल जाएगी तो ससुराल वाली लड़की जो है वो इनके घर आ जाएगी। इस तरह से जो है एक दूसरे के दोनों जो है ये रिश्तेदार हो जाएंगे।
और थारुओं में जो है दोनों पक्षों में विवाह तय हो जाने के बाद पक्की पौड़ी कहा जाता है। यहाँ से भी एक बार जो है क्वेश्चन देखने को आपकी परीक्षा में मिला है। पक्की पौड़ी आपसे पूछा गया है कि पक्की पौड़ी जो है किसको कहा जाता है या पक्की पौड़ी जो है किस जनजाति में देखने को मिलता है, इससे भी जो है क्वेश्चन आपकी परीक्षा में पूछा गया है। और उत्तर प्रदेश में 2 अक्टूबर 1980 को थारू विकास परियोजना का प्रारंभ किया गया है। ये भी जो है बात आपको याद रखनी है। चलिए देख लेते हैं। और जौनसारी ये आपकी जो है सारी जनजाति है, इनसे जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या बनते हैं वो हम देख लेते हैं। यहाँ बात कर रहे हैं जौनसारी समुदाय की। जो जौनसारी जनजाति है उससे मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट क्या बनते हैं वो भी हम देख लेते हैं। और ये भी क्वेश्चन जो है आपसे आपकी परीक्षा में पूछी जाती हैं। और हमने यहाँ केवल मोस्ट इम्पोर्टेंट जो इससे क्वेश्चन बनते हैं वही जनजाति ली हैं, बाकी की हमने जो सारी जनजाति हैं वो हमने नहीं ली हैं, वरना वीडियो जो है बहुत बड़ा हो सकता था। तो चलिए बात कर लेते हैं जौनसारी की। तो जौनसारी के जो है मुख्य त्यौहार कौन से हो जाए, इस मुख्य त्यौहार से बिस्सू से भी एक बार जो है क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। और पंचाई जो है दशहरा को कहा जाता है, दियाई जो है दिवाली को कहा जाता है, और नुआई अठोई आदि ये जो है दीपावली को एक माह बाद ये मनाए जाते हैं। और इससे जो है ये आपके मुख्य नृत्य कौन कौन से हो जाते हैं, हारुल, रासो, घूमसू। या घूमसू से भी जो है एक बार क्वेश्चन पूछा गया है। झेला, धी, दादी, मरोज, पोनाई आदि जो है इनके जो है प्रमुख नृत्य हो जाएंगे। दूसरी देख लेते हैं बुक्सा जनजाति। बुक्सा जनजाति से जो है क्या इंपॉर्टेंट है वो हम देख लेते हैं। बुक्सा जनजाति की जो पंचायत के सर्वोच्च जो व्यक्ति होता है उसको तखत कहा जाता है, ठीक है, तखत कहा जाएगा उसको, जो आपकी पंचायत का सर्वोच्च व्यक्ति होगा उसको तखत कहा जाएगा। बुक्सा लोग प्रमुख रूप से हिंदी बोलते हैं। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी जनजाति है जिसके लोग जो है प्रमुख रूप से हिंदी बोलते हैं, तो वो जनजाति हो जाएगी आपकी बुक्सा जनजाति। और इनमें जो लोग लिखना पढ़ना जानते हैं वो देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं। आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि किस जनजाति के लोग देवनागरी लिपि का प्रयोग करते हैं, तो ये हो जाएगी आपकी बुक्सा जनजाति। इसके बाद देख लेते हैं हमारी जो खैरवार जनजाति आ जाएगी। खरवार जो है, खरवार जनजाति जो है ये हिंदू धर्म के रीति रिवाजों का पालन करती है। ये क्वेश्चन आपसे जो है एक बार पूछा गया है कि रीति हिंदू रीति रिवाजों का पालन कौन सी जनजाति करती है या किस जनजाति में हिंदू रीति रिवाजों का पालन किया जाता है, तो ये हो जाएगी आपकी खरवार जनजाति। और खरवार जनजाति के लोग मांसाहारी और शाकाहारी दोनों प्रकार के होते हैं। खरवार जनजाति का जो मुख्य नृत्य है कर्मा नृत्य, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट नृत्य है और यहाँ से जो है क्वेश्चन आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट देखने को मिल सकता है, क्योंकि बाकी परीक्षाओं में भी ये क्वेश्चन जो है बार बार पूछा जाता है कि कर्मा नृत्य जो है ये किस जनजाति का नृत्य है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा खरवार जनजाति, ठीक है। और बाकी जो वनडे एग्जाम होते हैं, जो एक दिन के एग्जाम होते हैं, उनमें भी जो है ये क्वेश्चन जो है ट्रेंड करता है और कई बार जो है क्वेश्चन आपकी परीक्षा में देखने को मिल चुका है।
चलिए देख लेते हैं बैगा जनजाति की बात कर लेते हैं। बैगा से कौन कौन से क्वेश्चन जो है आपके बन सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं। तो बैगा जनजाति जो है ये बैगा जंगल को काटकर बेवर खेती करती है। ये क्वेश्चन जो है कई बार जो है परीक्षाओं में देखने को मिला है, यूपी की परीक्षाओं में भी देखने को मिला है और आपका एसएससी की परीक्षाओं में भी देखने को मिला है कि बेवर खेती जो है कौन सी जनजाति करती है। तो ये करती है आपकी बैगा जनजाति। और ये जो है ओझा कार्य करते हैं और जंगली जड़ी बूटी रोगों का उपचार करते हैं, ओझा का कार्य भी करते हैं और जंगली जड़ी बूटी से रोगों का उपचार भी करते हैं। ये लोग बांस से चटाई और अन्य वस्तुओं का निर्माण करते हैं। ये बात आपको याद रखनी है। अगर आपसे पूछा जा सकता है कि बांस से चटाई का निर्माण कौन करता है तो ये हो जाएगी आपकी बैगा जनजाति। साथ ही जंगलों से शहद, कंदमूल और हर्रा जो इकट्ठा करते हैं और शिकार करना या मछली पकड़ने का जो इनका कार्य है वो मुख्य कार्य हो जाएगा। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि मछली पकड़ने का कार्य जो है कौन सी जनजाति के द्वारा किया जाता है, तो ये किया जाता है आपका बैगा जनजाति के द्वारा। इसके बाद देख लेते हैं अगली जनजाति कौन सी हो जाएगी हमारी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सात आठ जनजातियाँ हैं वो हमने केवल ली हैं और बाकी की जनजातियाँ हमने इसमें नहीं ली हुई हैं। केवल हमें वही पढ़ना है जो हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट। सहरिया जनजाति की बात करते हैं, ये आपकी सहरिया जनजाति हो जाएगी। और सहरिया जो है अनुसूचित जनजाति है और बुंदेलखंड क्षेत्र के ललितपुर जिले में पाई जाती है। उन्हें बनरावत, ये जो बनरावत वर्ड आप देख रहे हैं इससे जो है कई बार आपसे क्वेश्चन पूछने को मिला है। बनरावत, ठीक है, बनरावत जो है रावत सोरेन बना रखा भी कहा जाता है। तो आपसे पूछा जाता है कि बनरावत जो है किसको कहा जाता है, तो बनरावत जो है सहरिया जनजाति को कहा जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे जो है काफ़ी बार पूछा गया क्वेश्चन है। वे अपनी जीविका को मुख्य रूप से जंगलों पर निर्भर रहते हैं अपनी जीविका के लिए। चलिए देख लेते हैं, अब ये आ जाती है हमारी पनिका जनजाति। तो एक हो जाती है पनिका जनजाति या फिर पंखा जनजाति। तो यह जनजाति जो है सोनभद्र और मिर्जापुर जिले में पाई जाती है और इस जनजाति के लोग सर्वाधिक ईमानदार होते हैं। और यह जो है कबीरपंथी। देखिए दोस्तों, ये जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हम आपको बता रहे हैं और इनसे जो है हर बार परीक्षा में क्वेश्चन बनते ही बनते हैं, चाहे वो कौन सी परीक्षा हो, चाहे वो एसएससी की परीक्षा हो, चाहे वो यूपीपीसीएस की परीक्षा हो या आपकी यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षा हो, या फिर आपसे किसी भी एग्ज़ाम, मतलब जो भी आपका टीचर का एग्ज़ाम होता है उसमें भी ये जो है इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपसे जो है ये क्वेश्चन जो है कई बार हमने परीक्षा में देखा है कि कबीरपंथी जो लोग हैं वो किस जनजाति से संबंधित हैं, तो ये हो जाएगा आपका पनिका या पंखा जनजाति से। ठीक है, ये नाम आपको याद रखना है कबीरपंथी। इसके बाद आ जाती है आपकी गोंड जनजाति और यह सबसे पुरानी और भारत की दूसरी बड़ी जनजाति है और इसका संबंध जो है रावण के खानदान से माना जाता है। इतनी बात आपको इस जनजाति से याद रखनी है। और चलिए देखते हैं, चेरो जनजाति देख लेते हैं। चेरो की बात करते हैं तो ये जो है उत्तर भारत में बिहार और उत्तर प्रदेश राज्यों में पाई जाती है। चेरो एक अनुसूचित जाति है। यह एक ऐसा समुदाय है जो मूल रूप से चंद्रवंशी राजपूत होने का दावा करता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वो कौन सी जनजाति है जो चंद्रवंशी राजपूत होने का दावा करती है, तो वो हो जाएगी आपकी चेरो जनजाति। इसके बाद आ जाती है आपकी कोल जनजाति। तो कोल जनजाति से क्या इंपॉर्टेंट हो जाएगा वो हम देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश की प्रसिद्ध जनजातियों में से एक है। यह टोकरी बुनाई और अपने कौशल के लिए जाने जाते हैं। पारंपरिक रूप से बांस और बेंत की टोकरियों का उत्पादन करते हैं। आपसे क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है कि टोकरियों के उत्पादन में जो है कौन सी जनजाति शामिल है या टोकरी का उत्पादन कौन सी जनजाति करती है, तो वो हो जाएगी आपकी कोल जनजाति। चलिए देख लेते हैं अगली हमारी कौन सी जनजाति हो जाएगी। तो ये हो जाएगी हमारी लास्ट जनजाति जो है ये हो जाएगी अगरिया जनजाति। अगरिया जनजाति से क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है वो भी हम देख लेते हैं। तो ये जो है खनन में अपने कौशल के लिए जाने जाते हैं। खनन कार्य कौन सी जनजाति करती है, ये करती है आपकी अगरिया जनजाति। और पारंपरिक रूप से लौह अयस्क और मैगजीन के निष्कर्षण में ये शामिल हैं। तो आपसे क्वेश्चन इसी तरह से पूछा जा सकता है, आपका जो लौह अयस्क में कौन सी जनजाति शामिल है या लौह अयस्क का काम जो है कौन सी जनजाति करती है या खनन के कार्यों को कौन सी जनजाति करती है, हो जाएगी आपकी अगरिया जनजाति। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा पाँच क्या कहता है। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जिलों में कहाँ अनुसूचित जातियों की संख्या सर्वाधिक है? आपसे पूछा गया है अनुसूचित जनजातियों की जो संख्या सर्वाधिक है ये आपकी किस जिले में हो जाएगी, आपको बताना है कौन सा जिला वो हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर पाँच है और क्वेश्चन नंबर पाँच का जो करेक्ट आंसर है ये आपको बताना है। ये हो जाएगा आपका हरदोई, सीतापुर, उन्नाव या फिर कौशाम्बी। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका सीतापुर। सीतापुर में जो है अनुसूचित जातियों की जनसंख्या सर्वाधिक है और ये क्वेश्चन जो है 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों देख लेते हैं इससे जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्या बन सकते हैं। तो ये बन सकते हैं आपके संविधान के 342 में जो है जनजातियों का उल्लेख है। आपसे पूछा जा सकता है कि जनजातियों का जो उल्लेख है ये संविधान के किस अनुच्छेद में है, तो ये हो जाएगा आपका 342 में। सबसे ज़्यादा जनसंख्या थारू जनजाति की है, ये भी आपको जो है याद रखना है। और उत्तर प्रदेश में कुल 12 जनजातियाँ हैं, 12 तो मुख्य हैं, बाकी जनजातियाँ तो बहुत सारी हैं लेकिन मुख्य जो हैं वो आपकी 12 हो जाएंगी। और सबसे पुरानी जनजाति आपकी थारू और बुक्सा है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया है। और सबसे ज़्यादा जो जनजाति सोनभद्र में और सबसे कम बागपत में पाई जाती है, ये भी हमने आपको बता दिया है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति पाई जाती है?
उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति पाई जाती है? बुक्सा पाई जाती है, भोटिया, खासी या फिर आपकी गोंड पाई जाती है। और ये क्वेश्चन भी जो है आपसे कितनी बार पूछा गया है? 2013 में भी पूछा गया है, 2016 में भी पूछा गया है और 2018 में पूछा गया है। और 2016 में ये जो है RO ARO की परीक्षा में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपसे पूछा गया उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति पाई जाती है? आपको बताना है क्वेश्चन नंबर छः का क्या आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बुक्सा जनजाति। बुक्सा जनजाति जो है उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में पाई जाती है। और तराई क्षेत्र से जो है और कौन कौन सी जनजातियों से संबंधित है ये भी हम देख लेते हैं। तो तराई जो है ये उत्तरी भारत और नेपाल के बीच का जो हिमालय की निचली श्रेणियों के समांतर जो है स्थित क्षेत्र है। और थारू समुदाय के लोग जो है भारत और नेपाल दोनों देशों में पाए जाते हैं। थारू और बुक्सा जो है ये आपकी दोनों देशों में पाई जाती है। और भारतीय तराई क्षेत्र में अधिकांशतः उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश, बिहार में रहते हैं। इसके बाद इससे इम्पोर्टेंट जो है और क्या हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में बारह जनजातियाँ, ये हमने पहले ही देख लिया है। और सबसे पुरानी जनजाति थारू और बुक्सा है। और द मूक नायक टीम की लखनऊ से सटे हरदोई में ग्राउंड जीरो पर इन आदिवासियों का हाल जानने पहुंची है। ये कब की बात है? ये बात है अगस्त 2023 की। अगस्त 2023 में जो ये टीम गई है इसकी जो है रिपोर्ट आना भी बाकी है। चलिए देख लेते हैं वो बारह जो आपकी जनजाति प्रमुख हैं वो कौन कौन सी हैं। ये हो जाएगी आपकी भोटिया हो जाएगी, बुक्सा हो जाएगी, जौनसारी, राजी, थारू, कोल, गोंड, दुरिया, ओझा, नायक, पथारी और बारहवें नंबर पर हो जाएगी राजगोंड। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात हमारा क्या कहता है। ये हो जाएगा हमारा उत्तराखंड के अलग हो जाने के पश्चात उत्तर प्रदेश में कौन सी जनजातियां रहती हैं। जब उत्तराखंड जो है अलग हो गया था तो आपसे पूछा गया उत्तर प्रदेश में कौन कौन सी जातियां अब रहती हैं। थारू हो जाएगी, खासी, बुक्सा या फिर राजी। तो क्वेश्चन नंबर सात का जो है आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो ये हो जाएगा आपका थारू जनजाति, ये भी आपकी यूपी से संबंधित है। और एक जो है ये हो जाएगी आपकी बुक्सा जनजाति। थारू और बुक्सा जनजाति जो है ये आपकी उत्तर प्रदेश से संबंधित हो जाएंगी। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका एक और तीन। एक और तीन जो है ये जनजाति आपकी उत्तर प्रदेश में पाई जाती हैं। और चलिए देख लेते हैं और जनजातियों से और क्या इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका 2023 में यूपी की जनसंख्या बढ़कर 25 करोड़ से अधिक हो गई है और अब सिर्फ तीन देश ही यूपी से आगे हैं। ठीक है, वो कौन कौन से देश हैं जो यूपी से आगे हैं? चीन जो है ये आपका यूपी से आगे है, और एक आपका संयुक्त राज्य अमेरिका ये भी जो है यूपी से आगे है, और इंडोनेशिया जो है ये भी यूपी से आगे है। और जो है 25 करोड़ की जनसंख्या के साथ, 25 करोड़ से अधिक की जनसंख्या के साथ उत्तर प्रदेश आपका चौथे नंबर पर आ जाएगा। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर आठ हमारा क्या कहता है। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? आपको बताना है सही सुमेलित इनमें से कौन सा हो जाएगा।
तो सही सम्मिलित हो जाएगा आपका भोटिया जनजाति जो है ये आपकी गढ़वाल से संबंधित है, ये आपकी बाराबंकी में नहीं है। ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। भोटिया जनजाति जो है ये आपकी गढ़वाल से संबंधित हो जाएगी। बुक्सा जो है ये आपकी बिजनौर से संबंधित है, ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और राजी की बात करते हैं तो राजी जनजाति आपकी ये हो जाएगी आपकी उत्तराखंड में, ये आपकी उत्तराखंड में हो जाएगी। और थारू की बात करते हैं तो थारू जनजाति आपकी ये कुशीनगर यानी उत्तर प्रदेश और जो है नैनीताल में मिल जाएगी आपको। ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका बुक्सा। आठ का बी जो है ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नौ हमारा क्या कहता है। निम्नलिखित जनजातियों में से किसकी संख्या उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक है? आपसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश में किसकी जनसंख्या सर्वाधिक हो जाएगी, बनरावत की, थारू की, सहरिया की या फिर आपकी धुरिया की। क्वेश्चन नंबर नौ का करेक्ट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर नौ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका थारू जनजाति। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जो जनसंख्या है ये आपकी थारू जनजाति की हो जाएगी और ये मैंने आपको ऊपर बता दिया था। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं और लाइक करना तो आप बिल्कुल ना भूलें। और हमारे Telegram चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर दस हमारा क्या कहता है। भारत के निम्नलिखित में से किन राज्यों में थारू जनजाति निवास करती है? थारू जनजाति की बात हो रही है और ये जो है आर ओ आर ओ की परीक्षा में भी क्वेश्चन पूछा गया है, पीसीएस में जो है दो हज़ार पंद्रह में भी पूछा गया है और ये जो है क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है और एज इट इज़ क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये हो जाएगा आपका बिहार और मध्य प्रदेश, झारखंड और बिहार, छत्तीसगढ़ और हिमाचल, और ये हो जाएगा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका उत्तराखंड तथा उत्तर प्रदेश। जो आपकी थारू जनजाति है ये आपकी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में निवास करती है। थारू जनजाति से और क्या इंपॉर्टेंट जो फैक्ट हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे। थारू जनजाति उत्तर प्रदेश में गोरखपुर के तराई भाग में पाई जाती है या निवास करती है और यह उत्तर प्रदेश की सबसे उन्नत जनजातियों में से एक है थारू जनजाति। इनके द्वारा बजहर नामक पर्व मनाया जाता है। ये बजहर नामक पर्व जो है ये इनके द्वारा मनाया जाता है और ये जो है कई बार परीक्षाओं में पूछा गया क्वेश्चन है। थारू जनजाति को शिक्षा प्रदान करने हेतु उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा लखीमपुर खीरी में एक महाविद्यालय की स्थापना की जा रही है। कहाँ एक महाविद्यालय की स्थापना की जा रही है? ये की जा रही है लखीमपुर खीरी में। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपसे जो है पूछा जा सकता है कि लखीमपुर खीरी में एक महाविद्यालय की स्थापना किस जनजाति के लिए की जा रही है? तो ये की जा रही है आपकी थारू जनजाति के लिए। और क्या इससे इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं।
ग्यारह मई 2022 को उत्तर प्रदेश सरकार के एक प्रवक्ता ने यह बताया था कि बलरामपुर जिले के थारू जो है आबादी वाले इमिलिया कोडर गांव में राज्य का पहला आदिवासी संग्रहालय यानी थारू जनजाति संग्रहालय बनकर तैयार हो गया है। आपसे ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन में कि जो थारू जनजाति संग्रहालय है ये आपका किस क्षेत्र में या किस स्थान पर बनाया जा रहा है या बनकर तैयार हो गया है और ये कब बना है। इससे जो है इतने क्वेश्चन आपके लिए बन जाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो आप लगा सकते हैं कि ये आपका बलरामपुर ज़िले में बनाया जा रहा है और ये 2022 में जो है बनकर तैयार हो गया था। और कौन सी जनजाति है, ये है आपकी थारू जनजाति। गांव अगर आपसे पूछा जा सकता है तो ये आपसे इमिलिया कोडर गांव हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा ग्यारह क्या कहता है। उत्तर प्रदेश की कौन सी निम्नलिखित जनजाति दीपावली को शोक के रूप में मनाती है? दीपावली की बात करते हैं, शोक के रूप में मनाती है तो ये बनाती है आपकी सहरिया, बैगा, परहरिया या फिर थारू। ये क्वेश्चन भी RO ARO की परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है और बाकी परीक्षाओं में भी जो है एज it is question जो है उठाकर पूछ लिया गया है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका थारू जनजाति। ये हो जाएगा आपका थारू जनजाति। और इससे जो है इम्पोर्टेंट फैक्ट और क्या बन सकते हैं ये भी हम देख लेते हैं। सब जानते हैं कि थारू जनजाति जो है दीपावली को शोक के रूप में मनाती है, लेकिन बहुत कम स्टूडेंट होंगे जो ये जानते होंगे कि वो ऐसा क्यों करती है या क्यों दीपावली को शोक के रूप में मनाती है। तो यहाँ से वो भी बात जो है क्लियर हो जाएगी, दीपावली को के रूप में क्यों मनाया जाता है वो भी हम देख लेते हैं। यह आपका जो इस जनजाति से जुड़ी सबसे हैरान करने वाली मान्यता कौन सी है, यह है दीपावली को शोक के रूप में मनाना, ठीक है। और जब पूरी दुनिया जो है दीपावली के दिन को खुशियाँ मनाती है तब ये जनजाति शोक में डूबी रहती है। इस जनजाति के लोग दिवाली नहीं बल्कि इसे वो दीवारी कहते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपका क्वेश्चन यही बन गया, इसको दिवाली नहीं कहा जाता, इसको दीवारी कहा जाता है। और क्या मोस्ट इम्पोर्टेंट फैक्ट हो जाएंगे वो भी हम देख लेते हैं। क्यों मनाई जाती है और ये विचित्र परंपरा क्या है ये थोड़ा सा समझ लेते हैं। थारू जनजाति के लोग जो दीपावली के दिन, जो थारू जनजाति के लोग हैं, ये दिवाली के दिन अपने परिवार के गुजर चुके लोगों की याद में दिवाली के दिन या उससे आसपास जो दुनिया छोड़ गए थे, यानी जो आपके मर गए हैं लोग जिनकी डेथ हो चुकी है दीपावली के आसपास, इस दिन को वो अपने स्वर्गवासी परिवार वालों के लिए एक पुतला तैयार करते हैं और दिवाली के दिन उसको जला देते हैं। तो पुतला जलाने के बाद वो अपने सभी घर वालों को भोज पर बुलाते हैं और इस तरह से जो है ये परंपरा मनाई जाती है और इसी वजह से जो है दिवाली को दिवाली के रूप में मनाया जाता है और दिवाली को जो है शोक के रूप में मनाया जाता है।
चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह हमारा क्या कहता है। निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूचित जनजाति बिजनौर जिले में निवास करती है? बैगा हो जाएगी, खरवार हो जाएगी, माहीगीर या फिर थारो। तो क्वेश्चन नंबर बारह का आपको करेक्ट आंसर बताना है क्या हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा आपका माहीगीर जनजाति। और बारह का जो सी है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और इसके बाद जो है माहीगीर जनजाति जो है से माहीगीर जनजाति से और क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं। यह आपकी माहीगीर जनजाति उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में निवास करती है। यहाँ से आपका इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है। माहीगीर जनजाति जो है उत्तर प्रदेश के किस जिले में निवास करती है? बिजनौर जिले के नजीबाबाद क्षेत्र में निवास करती है। इसके बाद जो है माहीगीर जनजाति से और क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है वो भी हम देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका माहीगीर जनजाति के लोग मछुआरे हैं और उन्हें जो है अपना संबंध मछुआरों से अपना संबंध बताते हैं। इसके बाद इस जनजाति के लोगों ने इस्लाम धर्म को अपना बना लिया है। यहाँ से क्वेश्चन आपका बनता है कि कौन सी जनजाति है जो आपकी इस्लाम धर्म को मानती है। इसके बाद देख लेते हैं क्या फैक्ट बन सकता है। यह जनजाति अपने ही समुदाय में विवाह करती है। आपसे क्वेश्चन ये भी तो पूछा जा सकता है कि अपने ही समुदाय में विवाह करने वाली कौन सी जनजाति है। ये हो जाएगी आपकी माहीगीर जनजाति। और इस जनजाति का मुख्य व्यवसाय आपसे पूछा जाएगा, आप बता देंगे मछली पकड़ना है। और शिक्षा का जो है काफ़ी अभाव इस जनजाति में देखने को मिलता है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह हमारा क्या कहता है। तो तेरह नंबर हमारा ये हो जाता है, बांदा जनपद के पाठा क्षेत्र के मुख्य निवासी हैं कौन है? भील है, कोल है, खरिया है या फिर खरवार है। तो क्वेश्चन नंबर आपका जो है तेरह हो जाएगा। तो तेरह का जो करेक्ट आंसर है ये आपका हो जाएगा खरवार जनजाति। खरवार जनजाति ये आपकी बांदा जनपद के पाठा क्षेत्र में मुख्यतः खरवार जनजाति पाई जाती है। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। तेरह का जो डी है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हमारा क्या कहता है। उत्तर प्रदेश की निम्नलिखित जनजातियों में से कौन बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है? बहुविवाह जो व्यवस्था है उसको आचरित करती है जौनसारी, बुक्सा, राजी या फिर कोरवा। आपको बताना है चौदह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं फोर्टीन नंबर का हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका जौनसारी जनजाति। और जौनसारी जनजाति जो है ये विवाह व्यवस्था को आचरित करती है, ये बहुविवाह व्यवस्था को आचरित करती है। कौन कौन सा है? ये आपका बहुविवाह हो जाएगा और ये आपका, आपका विधवा विवाह हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा ये, अच्छा ये जो है जौनसारी जनजाति से जो है कौन कौन से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, वो हम देख लेते हैं। जौनसारी की बात करते हैं, ये जाति आपकी गढ़वाल का सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है। तो सबसे पहले तो क्वेश्चन यही बन जाता है कि ये जो है कहाँ का सबसे बड़ा जातीय समुदाय है या जनजातीय समुदाय, ये है आपका गढ़वाल का। देहरादून जिले के चकराता कालसी व त्यूनी मंडल क्षेत्र में ये रहते हैं। और मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं वो हम देख लेते हैं। जौनसारी में बायथा एक प्रकार की झाड़ फूक की विधि है। ये बायथा जो है इससे क्वेश्चन आपका पूछा जाएगा। ये क्या है? ये एक झाड़ फूक की विधि है और लोग अपने आप को पांडवों का वंशज बताते हैं। जौनसारी जनजाति के लोग जो हैं ये अपने आप को पांडवों का वंशज बताते हैं। ठीक है, आपसे क्वेश्चन यही तो पूछा जाएगा कि पांडवों का वंशज जो है कौन सी जनजाति अपने आप को मानती है, तो ये हो जाएगी जौनसारी जनजाति। इसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि पितृसत्तात्मक समाज जो है किस जनजाति में देखने को मिलता है, ये भी आपको जो है जौनसारी जनजाति के अंदर देखने को मिलेगा। और पितृसत्तात्मक जो समाज है ये आपका जौनसारी में ही हो जाएगा। जौनसारी के लोगों में बहुपति विवाह का प्रचलन अब भी है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि बहुपति विवाह का जो संबंध है किस जनजाति से है, ये हो जाएगा आपका जौनसारी जनजाति है। चलिए देख लेते हैं और इस इम्पोर्टेंट जो है क्या फैक्ट बन सकते हैं। एक हो जाएगा बाजादिया। बाजादिया क्या होता है आपसे पूछा जाएगा, बाजादिया आपको दे देगा। और बाजदिया क्या होता है, ये होता है आपका जो शानो शौकत से होने वाला विवाह होता है उसको जो है बाजदिया कहा जाता है। और बेबाकी ये कहा जाता है साधारण पद्धति द्वारा होने वाले विवाह को। चलिए देख लेते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट इससे संबंधित और क्या हो जाएंगे। और ये जो फैक्ट हैं आपके यही जो है क्वेश्चन बनाते हैं। विवाह के अवसर में जौनसारी लोग पहले गाय को दहेज रूप में देते हैं और जो पहले जो है गाय को दहेज के रूप में देते थे। और जौनसारी लोग अविवाहित लड़कियों को धियती कहते हैं और विवाहित लड़कियों को रैंती कहा जाता है। ठीक है, इतनी बात आपको याद रखनी है। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अविवाहित लड़की को जौनसारी में क्या कहा जाता है, ये ध्यंती कहा जाता है और विवाहित लड़की को रैंती कहा जाता है। इसके बाद जौनसारी लोगों का जो मुख्य देवता ये हो जाएगा आपका महासु। और जौनसारी का जो क्षेत्र है ये आपका सबसे बड़ा मेला विश्व है, बैसाखी के चार दिन बाद जो है लगाया जाता है। और ये आपसे क्वेश्चन बनेगा जो आपका मेला विश्व है ये किस जनजाति से संबंधित है, ये हो जाएगा आपका जौनसारी जनजाति से संबंधित। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह हमारा क्या कहता है। भारत सरकार ने किस वर्ष में उत्तर प्रदेश की दस नई आदिवासी जनजातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में सूचीबद्ध किया है? दो हज़ार चार में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार दो में या फिर दो हज़ार एक में। और ये क्वेश्चन जो है मैंने अभी दूसरे तीसरे क्वेश्चन में आपको बताया था कि इस तरह का जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, कब जो है अनुसूचित जनजातियों के रूप में सूचीबद्ध किया गया है दस नई को, तो ये हो जाएगा आपका दो हज़ार तीन में। ठीक है, भारत सरकार ने किस वर्ष उत्तर प्रदेश की 10 नई आदिवासी जनजातियों को या आदिवासी जातियों को अनुसूचित जनजातियों के रूप में सूचीबद्ध किया है? ये क्या है? 2003 में। तो 15 का जो बी है ये आपका करेक्ट हो जाएगा। और इससे जो है इम्पोर्टेंट फैक्ट और क्या बन सकते हैं वो भी हम देख लेते हैं, ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएंगे। उत्तर प्रदेश के राष्ट्रपति के संविधान का जो आदेश है उससे जो है, और वो कौन सा है, यह है आपका अनुसूचित जनजातियों का। और उन्नीस सौ सड़सठ ये ईयर जो है आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सड़सठ के अनुसार पांच जनजातियां जो है उत्तर प्रदेश में थी, बुक्सा, जौनसारी, भोटिया, थारू और राजी। इनको जो है अनुसूचित जनजातियों का दर्जा दिया गया है, लेकिन 2003 में 10 और जनजातियों को इसमें शामिल कर दिया गया है। ठीक है, इसी हिसाब से जो है आपको देख लेना है। और भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में अनुसूचित जनजातियों के अंतर्गत प्रदेश में कुल पाँच जनजातियां जो हैं ये आपकी उन्नीस सौ सड़सठ के अनुसार थी और 2023 में जो है दस आपकी बढ़ जाती हैं। इसके बाद देख लेते हैं दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर अनुसूचित जनजातियों की जो कुल जनसंख्या है वो कितनी है। ये जनसंख्या आपसे नहीं पूछी जाती है, लेकिन फिर भी आपको जो है याद रखना है। तो ये हो जाएगी आपकी ग्यारह लाख चौंतीस हज़ार दो सौ तिहत्तर। ठीक है, ये दो हज़ार ग्यारह के अनुसार जो है अनुसूचित जनजातियों की संख्या हो जाएगी। इसके बाद देख लेते हैं जो आपका इंडिया का बजट है तेईस चौबीस का, उसमें जो है आदिवासी समुदाय के लिए क्या जो है घोषणाएं की गई हैं। तो ये की गई हैं आपकी बजट में आदिवासी समुदाय के लिए बड़े ऐलान किए गए हैं और पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए के जो है योजना की घोषणा भी की गई है। चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर हमारा आज का जो है सोलह हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश के अधिसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल नहीं है? राजी, तड़वी, थारू या फिर बुक्सा। तो सोलह का जो करेक्ट आंसर है वो क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा आपका जो आपकी तड़वी जनजाति है ये आपकी उत्तर प्रदेश के अधिसूचित अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल नहीं है। ठीक है, बाकी तो ये हो जाएंगी, राजी भी है, थारू भी है और आपकी बुक्सा भी है। ठीक है, तो इतनी बात जो है आ, आपको याद रखनी है। तो सोलह का जो करेक्ट आंसर ये आपका हो गया बी। और इससे जो संबंधित हैं और जो फैक्ट हैं वो क्या हो जाएंगे वो भी हम देख लेते हैं। जनसंख्या दो हज़ार ग्यारह के अनुसार उत्तर प्रदेश की जो कुल जनसंख्या है वो उसमें जो अनुसूचित जनजाति है वो है आपकी जीरो पॉइंट सिक्स प्रतिशत। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। जो आपका उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जनजाति का प्रतिशत कितना है, ये आपका जीरो पॉइंट सिक्स प्रतिशत। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इसके बाद केंद्र सरकार द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ में दो जनजातियों को तथा वर्ष तीन में दस नई जनजातियों को सूचीबद्ध किया गया था। और प्रदेश में सूचीबद्ध जनजातियों की जो वर्तमान में संख्या है वो है आपकी बारह। ये है आपकी बारह जो आपकी सूचीबद्ध जनजाति है। ठीक है, बाकी तो जनजाति और भी हैं, लेकिन सूचीबद्ध कितनी है वो केवल बारह जनजाति हैं। और चलिए देख लेते हैं।
ये आपकी बारह जनजातियाँ कौन सी हैं ये भी हम थोड़ा सा समझ लेते हैं। यह है आपका थारू जनजाति, ये आपकी तराई क्षेत्र में पाई जाती है। और तराई क्षेत्र में कहाँ? लखीमपुर खीरी, बहराइच, महाराजगंज, बलरामपुर और बस्ती। दूसरी जनजाति कौन सी है? ये आपकी बुक्सा या फिर बोक्सा, और ये पाई जाती है आपकी बिजनौर में। इसके बाद गोंड समूह की बात करते हैं तो गोंड के अंतर्गत कौन कौन सी आती है? ये आ जाती है गोंड, धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोंड। और ये कहाँ कहाँ आपकी पाई जाती है? महाराजगंज, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, बस्ती, देवरिया, मऊ, आजमगढ़। और ये जो है सारे जो ज़िले हैं ये आप जो है एक बार पढ़ सकते हैं। और जो आपका फोर्थ जनजाति है आपकी खरवार या फिर खैरवार, इसको जो है दोनों तरह से पूछा जा सकता है, खरवार भी पूछा जा सकता है और खैरवार भी पूछा जा सकता है। तो ये हो जाएगी आपकी सोनभद्र और बलिया में, और आपकी वाराणसी में भी हो जाएगी। इसके बाद पांचवी जो जनजाति वो आपकी सहरिया जनजाति। तो सहरिया जनजाति से जो क्वेश्चन पूछा गया था, अभी तीसरा चौथा क्वेश्चन था वो, और उसमें जो हमने बताया था आपको जो आपकी सहरिया जनजाति है ये किस क्षेत्र में निवास करती है या फिर किस क्षेत्र से संबंधित है, तो ये हो जाएगी आपकी ललितपुर से। इसके बाद जो है क्वेश्चन और क्या क्या बनते हैं वो भी थोड़ा सा देख लेते हैं। तो ये हो जाएगा आपका सिक्स पॉइंट कौन सा हो जाएगा, पंखा या पनिका, ये आपकी सोनभद्र मिर्जापुर में से जो है संबंधित हो जाएगी। और चेरो जनजाति जो है सोनभद्र और वाराणसी से संबंधित हो जाएगी। भुइया की बात करते हैं, भुइया की बात करते हैं, ये आपकी सोनभद्र से संबंधित हो जाएगी। पटारी ये भी सोनभद्र में हो जाएगी। अगरिया ये भी सोनभद्र में हो जाएगी। और बैगा सोनभद्र में, पहरिया जो है ये भी सोनभद्र में हो जाएगी। और ये आप कह सकते हैं कि उपरोक्त विश्लेषण के अनुसार जो आपकी तड़वी जनजाति जो आपकी क्वेश्चन में दी हुई है वो अनुसूचित जनजाति उत्तर प्रदेश में निवास नहीं करती है। और ये जो है आपकी उत्तराखंड तथा तड़वी जो है महाराष्ट्र से संबंधित है। ठीक है, तड़वी की अगर बात करते हैं तो ये आपकी महाराष्ट्र से संबंधित हो जाएगी। चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो समाप्त होता है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, और आप जो है हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो समाप्त होता है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।